हेलो प्यारे बच्चो आशा करती हूँ आप सब स्वस्त है और यह है आपकी जनरी क्यानिकी जनरल वर्कशीट जो जनरल अवेरनेस के लिए होती है फर क्लास 6 तो 8 सभी बच्चों के लिए वर्कशीट नमबर 16 जी 16 येस फर शिडियूल तो बे डान उन 24 जुलाई 2021 students today's worksheet is based on cleanliness yes cleanliness is godliness आप बार बार स्लोगन पढ़ते हैं ना cleanliness is godliness तो आसपास अगर हमारे सफाई होगी तो हम हर काम अच्छे से कर पाएंगे बहुत सारी बिमारियों से बच सकते हैं बहुत जरूरी है cleanliness maintain करना तो आईए उसके importance को देखते हैं उसको analyze करते हैं अपनी situation में भी look at the pictures below which town do you prefer तो आपके सामने दो pictures हैं बताइए कौन सा टाउन है जो आपको अच्छा लग रहा है आप किसमें रहना पसंद करेंगे यह कितना garbage है कितना dirty और यह कितना neat and clean है तो यहां पर आपको देखके भी जो इतना अच्छा लग रहा है तो रहने में भी तो वही बेर करते हैं देखिए जो pictures हैं इसके यह pictures को देखकर आपको नीचे यह Phillips को फिल करना है और आपको यह clue box दिया गया है write the difference between them by filling in the blanks using the words given in the box आपको यह pictures भी बनानी है अपने copy में और नीचे उस picture के नीचे यह passage इस picture के नीचे आएगा one picture one के नीचे one passage आएगा और picture two के नीचे यह दूसरा passage आएगा तो देखिए this is a dash town तो यह कैसा town है clean हम इसको कर रहे हैं तो यहां पर क्या आएगा clean आएगा लिखके भी दिखा देती हूं तो this is a clean आप spelling नीचे से भी चेक कर सकते है clean town the surroundings are dash and dash तो आपका आसपास का आप देखिए कैसा लग रहे है neat and clean लग रहे है तो the surroundings are neat and clean अब देखिए people use dash अब people क्या और neat and clean को neat clean हम एक पहले यूज़ कर चुके हैं तो एक और वर्ड क्या यूज़ कर सकते हैं येस दूसरा वर्ड हमारे पास एक और है तो हम इसको यूज़ करेंगे beautiful यहां पर लिग लीजिए beautiful नीट भी है beautiful भी है बहुत सुंदर भी है surroundings तो आप spelling यहां से verify कर सकते हैं people use लोग क्या यूज़ करते हैं यह रेखिए यह dustbin बना हुआ है उसको clean रखने के लिए क्या जरूरी है क्या यूज़ करना चाहिए उने people use dustbin d-u-s-t-b-i-n people use dustbins तो यह रहा dustbins people use dustbins to keep the surrounding clean इन लोग dustbins का इस्तेमाल करते हैं surrounding को अपने आसपा सब कुछ साफ सुथरा रखने के लिए अब देखिए दूसरा passage है this town looks very dirty तो अब आपके यह first इसमें आपका आजाएगा dirty there is dash all around the place चारो तरफ क्या दिख रहा है आपको garbage क्या है चारो तरफ यह कूडा है garbage people dash use the dustbin to dash the garbage वो use नहीं कर रहे है तभी तो इदा दूर फैका हो ना रखने होते हैं वो भी उसके अंदर नहीं डाला हुआ तो people do not use people do not use the dustbins to dash the garbage to throw the garbage तो बिटा मैंने यहां numbering इसले किया ताकि आपको वो spelling easily समझाए नीचे के words उसमें छुप जाते हैं जैसे first passage में था तो इसले मैंने यहां पे आपको numbering करके दे दिये कि number one में क्या आएगा dirty number two में आएगा garbage number three में do not और number four में throw कि लोग throw नहीं करते garbage dustbin में how do your surroundings look like अब आपके surroundings कैसे दिखती है तो clean है अगर आपके surrounding clean beautiful आप यह words यहां पर use कर सकते हैं how can you keep your surrounding clean let us answer this question by choosing the correct options to fill in the blanks तो आप अपने surroundings को कैसे healthy clean रख सकते देखो यह दो आपको pictures दी गई है all of us like to live in a clean neighborhood और surroundings हम सब को कहां पर रहना पसंद है साफ सुथरी जेगा पर है पसंद है we must practice both personal and environment cleanliness हमें सब को क्या करना चाहिए हमें personal यानि कि अपने शरीर की अपनी मी साफ सफाई का अपने environment की साफ सफाई का अपने surrounding की साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए this will help us to live a healthy life इससे क्या होगा हम स्वस्त रहेंगे यह हमें मदद करेगा स्वस्त रहने में waste और garbage dash be thrown anywhere but only in dustbin हमें कभी भी इधर दर नहीं फैकना चाहिए waste या garbage should not be thrown anywhere कहीं भी ऐसे नहीं डाल देना चाहिए बलकी कहां डालना चाहिए dustbin में डालना चाहिए dash garbage all over the place will throwing garbage अगर आप garbage को इधर दर फैकेंगे तो क्या होगा will pollute the environment वो environment को गंदा कर देगा अगर आप इधर दर garbage को फैकेंगे इसलिए हमें dustbin का use करना चाहिए इसके बाद देखिए यहां पर आपका throwing और pollute इसमें आएगा answer controlling the use of अब control करना है क्या use of dash bags will help to keep our surrounding clean तो हमारे paper bag तो bitter decompose हो जाते हैं हमें plastic bag के use को कम करना चाहिए उसे control करना चाहिए प्लास्टिक से no to plastic आता है ना say no to plastic का कारण यही है कि यह biodegradable नहीं होते और सालों करोडों सालों तक मिट्टी में पढ़ा रहकर मिट्टी को भी बंजर बना देते हैं अगर animals इसको अपने food के साथ खाले तो उनके लिए भी यह बहुत खतरनाक और poisonous है तो इसलिए हमें plastic bags क use नहीं करना चाहिए one should use recycled and dash eco-friendly या plastic products one should use हमें use करना चाहिए recycled जो एक बार use करके फिर दुबारा use करने लायक बनाई जाती है जिसे jute है paper है eco-friendly products जो है तो इसको बोलता है eco-friendly products like paper or jute bags instead of plastic one हमें plastic की चीजों की जगा क्या ही उस करना चाहिए हमें eco-friendly चीजों का इस्तमाल करना चाहिए तो आपको answer पता चल गया या आपका सही answer है eco-friendly dash causes land air and water pollution तो बिटा इधर उदर सब चीजे फैक रहें उससे land pollution मृदा का भी production होता है हवा का भी production होता है पानी का भी production होता है तो लांड एर वह और water pollute होती है अगर हम इस तरह से जगा जगा यह garbage और सब फैकेंगे तो तो उससे वह सब dirty तो होगा यह साथ में pollute कर देगा उसको environment को staying clean and healthy will keep us safe from अगर हम साफ clean रहेंगे स्वस्त रहेंगे साफ सुथरा रखेंगे सब कुछ तो हमें वह चोरी से theft से बचाएगा नहीं बिमारियों से staying clean and healthy will keep us from keep us safe from diseases बिमारियों से बचाएगा diseases आएगा यहां पे then so we should keep our surrounding clean तो हमें क्या करना चाहिए अपनी surrounding को clean रखना चाहिए साफ सुथरा रखना चाहिए and live happy कैसी life जीनी है happy and healthy life और हमें एक happy और healthy life जीने के लिए क्या करना होगा अपने surrounding को neat and clean रखना होगा तो बिटा अभी आपने जो देखा यह एक तरह से आप इसको passage भी देख सकते हैं कि अगर आपको passage लिखना आजए importance of cleanliness यह lines जो आप लिखेंगे अगर आप इनको learn कर लेते हैं तो देखिए आपके passages आते हैं write a paragraph write a passage तो importance of cleanliness importance of cleanliness पे अगर आपके लिए आता है paragraph आपके लिए lines लिखने के लिए आते exam में तो आप यह सारी lines अगर आपको याद हैं बहुत easy और simple lines हैं आप यह lines अगर learn कर लेंगे यह जो आपने अभी answers के साथ लिखेंगे आप अपनी copy में अगर आप इनको learn कर लेंगे तो आप बहुत असानी से paragraph जो article writing है importance of cleanliness और cleanliness is godliness इस तरह से article आता है और बहुत important बहुत जरूरी है यह चीज awareness के लिए भी जरूरी है तो आप इसे याद भी करिए लिखकर rough copy में एक बार याद करके दुबारा लिखिए ताकि आपके two in one preparation हो जाए एक आपके general awareness के साथ साथ आपका English का article paragraph writing की भी तयारी हो जाएगी है आप देखिए last but not the least COVID appropriate behavior आपको follow करना है हमेशा wash your hands with soap and water regularly always wear a mask and maintain physical distance of six feet or two yards बिटा हम सभी को COVID-19 को हराना है और इसके लिए हम सब को इस जंग को मिल के यह ऐसा नहीं है कि हत्यारों की हत्यारों की नहीं हमें अपने behavior से अपनी health and hygiene से आपको cleanliness की importance इसलिए बताई जारी है अगर हम cleanliness maintain करेंगे तो COVID के अलावा बहुत सारी और diseases से भी बच सकते हैं otherwise बारिशों का समय है इस समय rainy season में बहुत सारे microorganisms develop होते हैं और उनको develop ना होने देने के लिए उनसे बचने के लिए प्रिवेंट करने के लिए prevention is better than cure तो बचाव हम जरूरी है और उस बचाव के लिए सबसे पहले हमने अपने आसपस सफाई बनाए रखनी है और COVID appropriate behavior को follow करना है so keep learning and enjoying stay blessed and healthy thank you have a nice day